इधर देश के सबसे बड़े Bank SBI ने संकेत दिए हैं कि Reserve Bank की तरफ से बिना गारंटी कर्ज पर सख्ती के बाद बैंकों की तरफ से दिए जा रहे Unsecured Loan महंगे हो सकते हैं। SBI Chairman Dinesh Khara के मुताबिक Reserve Bank के कदम की वजह से बैंकों के Net Interest Margin पर दो से तीन बेसिस प्वाइंट का असर पड़ सकता है। इस बीच Reserve Bank के आंकड़े बताते हैं कि अगस्त के दौरान देश में Credit Card से खर्च का आंकड़ा रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया है, जिस वजह से Credit Card के कर्ज में Default का खतरा बढ़ता हुआ दिख बताया जा रहा है। इस बीच Reserve Bank Governor का एक बयान भी चर्चा में है। Reserve Bank Governor ने बैंकों की तरफ से खुलकर दिए जा रहे कर्ज को लेकर के सवाल उठाए हैं। आ, सर, SBI के बयान का मायने क्या है और Reserve Bank क्या कहना चाह रहा है?
विपुल, देखिए, कभी-कभी केंद्रीय बैंक बगैर कहे भी ब्याज दरें बढ़ा देता है और ये वही नतीजा है। कोई पॉलिसी नहीं आई, पॉलिसी में कोई बढ़ोतरी नहीं की गई, लेकिन पिछले दरवाजे से ब्याज दरें बढ़ने का रास्ता खुल गया। SBI के चेयरमैन का कहने का मतलब यह है कि आने वाले समय में मैं, मैं, में कर्ज पर ब्याज दरें और ज़्यादा बढ़ सकती हैं, क्योंकि बैंकों को जिस प्रक्रिया के तहत Unsecured गैर जमानती लोन देने से रोका गया, जहां ज़्यादा रिस्क है, ऐसे इसके कारण बैंकों के जो Net Interest Margin है, जो उनके प्रॉफिट का सबसे बड़ा सूचक इंडिकेटर होते हैं, उन पर दबाव दिखाई देगा और उसके बाद बैंकों को अपने बाकी प्रोडक्ट्स के ऊपर और इन प्रोडक्ट्स के ऊपर भी ब्याज दरें बढ़ानी पड़ेंगी, जिस वजह से वो अपने मार्जिन को प्रोटेक्ट कर सकें। ये पूरा फैसला जो Reserve Bank ने पिछले एक हफ्ते में लिया, ये भारतीय बैंकिंग उद्योग में एक बड़ा बड़ा टर्न है, बड़ा उलटफेर है इस है इस इस फैसले से बड़ा स्ट्रक्चरल चेंज भारत के बैंकिंग सिस्टम में आने वाला है। बात सिर्फ इतनी नहीं थी कि Reserve Bank ने बैंकों को Unsecured Loan से रोक दिया, कल तो आरबीआई Governor ने एक और बात कह दी, उसके आगे की बात कह दी। उन्होंने कहा कि बैंकों को एक्सुबरेंस में कर्ज देने से रोकना चाहिए, यानी जहां कर्ज की बहुत ज़्यादा मांग दिख रही वहां कर्ज मत दीजिए, मत दीजिए। ये लगभग वैसी बात हो गई जैसे कि कोई आ, कोई मिठाई वाला जो उसकी सबसे ज़्यादा बिकने वाली मिठाई है उसकी मिठाई की बिक्री रोक बिक्री रोक दे। पर आ, मिठाई और बैंकिंग में यही फ़र्क है कि Reserve Bank Governor को ये दिख रहा है कि जो एक्सुबरेंस में अति उत्साह में बैंक कर्ज बांटते हैं वही जाकर उनके लिए संकट की वजह बनते हैं। तो ये पूरा फैसला जो हुआ है ये धीमे धीमे इस तरफ जा रहा है कि अगर आपको लगता है कि बाजार में ब्याज दरें कम होने की कोई गुंजाइश दिख भी रही थी तो अब इसके बाद खत्म हो रही है, क्योंकि बैंकों को ज़्यादा पैसा चाहिए होगा अपने अपने पास रिस्क कैपिटल को को बनाए रखने के लिए, क्योंकि रिस्क वेटेज रेशियोज बढ़ा दिए गए हैं, यानी लोन के ऊपर कितना जोखिम है उसके लिए बैंक जितनी कैपिटल रखते हैं वो रेशियोज बढ़ा दिए गए हैं, इसलिए उनको ज़्यादा पूंजी की जरूरत होगी और उन्हें अपने इंटरेस्ट मार्जिन को प्रोटेक्ट करने के लिए ब्याज दरें बढ़ानी पड़ेंगी।